डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। बच्चों, हमारे देश की पहचान उसके गांवों से होती है, इसीलिए भारत को गांवों का देश कहा जाता है। इसके अलावा भारतीय संस्कृति और सभ्यता विश्व में सबसे पुरानी है। इसने पूरे विश्व को सही जीवन जीने की कला सिखाई है। तो आइए देखते हैं इस चैप्टर में क्या कुछ दिया हुआ है। ये क्लास फाइव का हिंदी बुक है, चैप्टर सिक्स है और इस चैप्टर का नाम है भारतवर्ष। तो भारतवर्ष हमारे देश का पुराना नाम है, तो इसका मतलब है कि इसमें हमारे देश के बारे में ही दिया है। तो आइए हम लोग इसको पढ़कर देखते हैं। महाकवि जयशंकर प्रसाद ने लिखा है, हिमालय के आंगन में उसे प्रथम किरणों का दे उपहार, उषा ने हंस अभिनंदन किया और पहनाया हीरक हार। यहाँ पे कवि जयशंकर प्रसाद जी जो हैं वो यहाँ पे अपने हिसाब से एक कविता के रूप में लिखे हुए हैं। तो ये हिंदुस्तान के बारे में ही लिखा हुआ है और इसका यहाँ पे नीचे में इसका मीनिंग भी दिया हुआ है कि इसका मतलब क्या है। प्रभात में पूर्व की लाली यानी उषा ने हिमालय के आंगन में स्थित भारत को प्रथम किरणों का उपहार दिया। इसका मतलब है कि सूर्य का जो किरण है वो सबसे पहले हिंदुस्तान पे ही आया। तो हिंदुस्तान पे आया, इसका मतलब है कि हिमालय जो है हिंदुस्तान में ही है, उसका ज़्यादातर भाग हिंदुस्तान में है, इसीलिए सबसे पहला किरण तो हिमालय पहाड़ पे पड़ती है, इसका मतलब है कि वो हिंदुस्तान में ही पड़ती है। प्रकाश दिया, हीरो का हार पहना कर हमारी भारत माँ का सत्कार किया। तो वो सूर्य का जो किरण सुबह सुबह जो चमकती है पहाड़ के ऊपर में जो बर्फ़ लगा हुआ है, तो वहाँ पे सफ़ेद सफ़ेद बर्फ़ में जब किरण चमकती है तो ऐसा लगता है कि हीरो का हार भारत माता ने पहन लिया। उस तरह से इसका स्वागत किया जाता है, सत्कार किया जाता है। प्रतिदिन भोर में यह सुंदर दृश्य दिखाई पड़ जाता है। तो हर रोज़ की बात यही है, इसी तरह से भारत माँ का स्वागत होता है हर सुबह। संस्कृत के महाकवि कालिदास और हिंदी के जयशंकर प्रसाद के अनुसार भारतवर्ष पुरानी सभ्यता तथा संस्कृति वाला देश है। सारे संसार में इसका नाम है। इस देश का सबसे पुराना ग्रंथ ऋग्वेद है। यह विश्व का प्राचीनतम ग्रंथ है। इसके आधार पर बताया जाता है कि हजारों वर्ष पहले सात नदियों वाले सप्त सिंधु प्रदेश में ऋषियों ने वेद की रचना की थी। यहाँ पे संस्कृत के महाकवि कालिदास को संस्कृत के महाकवि माना जाता है। आप इस बात को जो है अपने दिमाग में रख लें कि संस्कृत के सबसे बड़े कवि जो है कालिदास है और हिंदी के बहुत बड़े कवि, सबसे बड़े कवि जयशंकर प्रसाद जी जो हैं हुए हैं। और उनके अनुसार भारत की संस्कृति और सभ्यता जो है सबसे पुरानी सभ्यता है और जिसके कारण हिंदुस्तान का नाम पूरे संसार में आता है। तो यहाँ का सबसे पुराना ग्रंथ ऋग्वेद है। इसका मतलब है कि वेद चार है, लेकिन सबसे पुराना, सबसे पहला जो रचना हुआ वो ऋग्वेद का ही रचना हुआ। यह विश्व का सबसे प्राचीनतम मतलब सबसे पुराना है। तो सप्त सिंधु प्रदेश, तो जहाँ सप्त सिंधु मतलब जहाँ सात नदियाँ एक साथ बहती थी उस प्रदेश को सप्त सिंधु प्रदेश कहा जाता है।
तो उत्तर भारत जो है उसमें कई राज्य जो है अभी तो अलग अलग हो गए, जैसे हरियाणा हो गया, पंजाब हो गया, इस तरह के मिल के जो एक प्रदेश बना हुआ था उसको सप्त सिंधु प्रदेश कहते थे। तो उस समय हजारों वर्ष पहले ऋषियों ने वेद की रचना की। सप्त सिंधु में मुख्य रूप से हरियाणा, पंजाब, यहाँ दो प्रदेश मतलब दो राज्य आ रहे हैं, उस समय वो एक ही थे। सात नदियों वाले प्रदेश में ऋषि मुनियों ने भारत की सभ्यता तथा संस्कृति को विकसित किया। अच्छे संस्कार, तो ऋषि मुनियों ने जीवन जीने की एक कला जो है वो वेदों में लिखा गया। तो वेद अगर हम पढ़ते हैं, हालांकि मैं वेद पढ़ा नहीं हूँ, लेकिन ऐसा बतलाया जाता है कि जीवन जीने का एक सही तरीका जो होता है वेदों में लिखा गया है, इस तरह से हमें ज़िंदगी जीनी चाहिए। अच्छे संस्कार, और इसमें क्या दिया हुआ है, अच्छे संस्कार पाकर लोग आर्य कहलाने लगे। आर्य मतलब श्रेष्ठ, मतलब अच्छे लोग, सबसे अच्छे लोग। ऋषि पूर्व और दक्षिण क्षेत्रों में भ्रमण कर वैदिक संस्कृति को समझाने लगे। विभिन्न क्षेत्रों के जन समुदायों से मिलने पर भारतवर्ष का विशाल रूप सामने आया। पूर्व में याज्ञवल्क्य आए थे, दक्षिण में सर्वप्रथम अगस्त्य गए थे। यहाँ पे जो संस्कृति की रचना हुई, जो संस्कृति विकसित हुआ, तो उसको समझाने के लिए ऋषि लोग, ऋषि मुनि लोग पूरे भारत में भ्रमण करने लगे, लोगों को बतलाने लगे। तो पूर्व में यहाँ पे जो नाम दिया हुआ है ये ऋषि का ही नाम दिया हुआ है, तो इस तरह से ऋषियों के नाम थोड़ा कठिन हुआ करते थे। और दक्षिण में सर्वप्रथम अगस्त, अगस्त भी एक ऋषि थे। इसके बारे में आप लोगों को रामायण में इनकी चर्चा मिलेगी, या फिर अगर रामायण आप देखते होंगे, देखे होंगे तो आपको पता होगा। इस तरह से घूम घूम कर संस्कृति को विकसित करने लगे पूरे देश में। भारत के उत्तर में हिमालय पर्वत है, दक्षिण में भारत महासागर है, भारत महासागर जिसको हिंद महासागर कहा जाता है। पश्चिम में गंधार प्रदेश है, पूर्व में असम का प्रदेश है। भारत का यह रूप त्रिभुज के आकार का है। तने हुए धनुष बाण का आकार स्पष्ट हो जाता है। प्रकृति ने ही आसेतु हिमाचल को एक देश बना दिया है। तो यहाँ पे हमारे देश का जो भौगोलिक स्थिति है उसके बारे में थोड़ा सा बतलाया गया है कि उत्तर में हिमालय पर्वत है, दक्षिण में हिंद महासागर है, पश्चिम में पश्चिम में गांधार जिसे अब जो अलग हो चुका है वो अफगानिस्तान के नाम से भी जाना जाता है। वो गंधार प्रदेश पहले था, उसी को गंधार बोला जाता था महाभारत के टाइम में। और असम प्रदेश है, असम तो आज भी हमारे देश से जुड़ा हुआ है, हमारे देश का अंग है। इस तरह से हमारा जो देश है वो त्रिभुजाकार, तीन कोने की तरह इस तरह से बना हुआ है, जैसे धनुष तना हुआ हो, तने हुए धनुष पे तीर लगाया गया हो, इस तरह का आकार बना हुआ है। तो प्रकृति ने इस तरह से इसे बनाया है। आसेतु हिमाचल को एक देश बना दिया है, मानो स्वयं भगवान ने हिमालय से लेकर सेतुबंध रामेश्वरम तक के विशाल क्षेत्र को सजाकर एक देश की रचना कर दी है। तो बिल्कुल ये सही बात है। इस यहाँ पे हमारा जो देश इस तरह का प्राकृतिक सौंदर्य इसमें जो बना हुआ है, बिल्कुल ही ऐसा लगता है कि प्रकृति ने स्पेशली इसको बनाया।
क्योंकि यहाँ पे जितना ये इतनी बड़ी दुनिया है, उतनी बड़ी दुनिया में भगवान यहाँ पे अवतार लिया करते थे, हिंदुस्तान में लिया करते थे। तो वो जहाँ पे आएंगे उसकी रचना तो थोड़ी सी अलग होनी ही चाहिए। इसलिए हमारे देश की रचना पूरे विश्व में एक अलग तरह से इसको किया गया है। ऋषियों, मुनियों, आचार्यों, कवियों, कलाकारों, राजाओं और व्यापारियों ने मिलकर भारत के समृद्ध जीवन को रच दिया है। धर्म तथा संस्कृति का विकास किया, भाषा और साहित्य का विकास किया, कृषि तथा शिल्प को आगे बढ़ाया। यहाँ पे सभी प्रकार के लोग, ऋषि, मुनि, आचार्य, कवि, कलाकार, राजा, व्यापारी, सभी हमारे देश को विकसित करने के लिए अपना अनमोल समय, मेहनत इस पे लगाए हैं और हमारे देश को विकसित किए हैं, इसके भाषाओं को, साहित्य को और धर्म संस्कृति को विकसित किए हैं। हम सभी भारत की धरती को माँ कहते हैं, हिमालय को देवात्मा मानते हैं, इसे भगवान शंकर का निवास मानते हैं। दक्षिण में समुद्र तट पर पार्वती को तप करते देखते हैं, वही स्थान कन्याकुमारी अंतरीप कहलाता है। तो हमारा जो देश है ये देवताओं से जुड़ा हुआ है और अपने देश को हम माता कहते हैं, माँ मानते हैं। हिमालय को देवात्मा, तो हिमालय में हम ऐसा समझते हैं कि वहाँ पे भगवान का, शंकर भगवान का वास है, वे वहाँ रहते हैं। और दक्षिण में माता पार्वती भगवान शंकर को पाने के लिए जो तपस्या करती कर रही थी, तो ऐसा हम, हमको लगता है कि वे समुद्र तट पे आज भी तपस्या करती है, नजर आती हैं। और वो जगह जो है कन्याकुमारी के नाम से जाना जा रहा है और हमारे देश का ये अंतिम भाग है। सबसे पहले यूनानी सिकंदर ने इस भारत पर ईसा पूर्व 326 वर्ष में आक्रमण किया। जब ये कैलेंडर चलना प्रारंभ नहीं हुआ था उसके 326 वर्ष पहले यूनानी सिकंदर, जिसे विश्व विजेता के नाम से भी जाना जाता है, महान सिकंदर, महान के नाम से भी जाना जाता है। तो यहाँ पे एक चीज़ याद रखने की बात है कि सिकंदर किस देश का था, तो यहाँ पे याद रख सकते हैं यूनानी था, यूनान देश का था। तो उस समय वो आक्रमण किया था हमारे देश पे। उसने पंचनद, पंजाब, उस समय पंजाब में पांच नदियाँ बहा करती थी, इसलिए उसका नाम पंचनद था। आज के समय में पंजाब नाम है। में पारस या पर्वतक को हरा दिया। वहाँ पे कोई राजा था जिसका नाम पारस था, तो उसको हरा दिया था। पर मालवों से युद्ध होने पर सिकंदर घायल हो गया। हालांकि वो विश्व विजेता पूरे दुनिया को जीतने के लिए निकला था, लेकिन यह मुमकिन नहीं था। और जब ऐसा कोई सोच लेता है, गलत विचार मन में लाता है, तो उसका अंत का कारण हिंदुस्तान ही बनता है। कल भी ये था, आज भी है और कल भी रहेगा। तो वो घायल हो गया मालवों से युद्ध करते हुए। पूर्व में मगध का राजा बहुत बलवान था, यूनानी सैनिक घबरा गए। सिकंदर को पंचनद पंजाब से ही लौटना पड़ गया, पीछे चला गया वो। वो अब युद्ध करने की स्थिति में नहीं था। बाद में चाणक्य के शिष्य चंद्रगुप्त ने यूनानियों को सदा के लिए पराजित कर दिया।
चंद्रगुप्त बहुत ही शक्तिशाली राजा थे, बहुत वीर राजा थे और यूनानियों को हमेशा के लिए उसने कुचल दिया, पराजित कर दिया। ईसा पूर्व पहली सदी में विदेशी शकों ने गुजरात और पंजाब पर अधिकार कर लिया था। वे मथुरा तक आ गए थे। ईसा पूर्व संतावन ईस्वी में विषमशील विक्रमादित्य ने उज्जैन में शकों को हरा दिया। तो उस समय ईसा पूर्व संतावन मतलब ईस्वी उस समय शुरू नहीं हुआ था। उस समय विक्रमादित्य थे और विक्रमादित्य एक बहुत ही महान राजा थे, शक्तिशाली राजा थे। तो उस समय जो पहली सदी में गुजरात और पंजाब पे शकों ने अधिकार कर लिया था तो उनको विक्रमादित्य ने हरा दिया और वहाँ से निकाल दिया। इस उपलक्ष्य में विक्रमादित्य ने विक्रम संवत का शुभारंभ किया। तो उस समय जब उन लोगों को हरा दिए तो ऐसी खुशी में उन्होंने विक्रम संवत का आरंभ किया, एक कैलेंडर का प्रारंभ किया जो आज भी विक्रम संवत के नाम से जाना जाता है, जिसे हिंदी कैलेंडर कहते हैं। आज इसी संवत से हमारा सामाजिक धार्मिक जीवन चलता है। विक्रमादित्य की कहानी घर घर में प्रचलित है। तो विक्रमादित्य के बारे में हम लोग अगर नहीं जानते हैं तो आपको पढ़ने के लिए मिलेगा ऊंचे क्लास में। तो उस संवत से जो उन्होंने चलाया उससे हम कई सारा आज धार्मिक सामाजिक कार्य करते हैं। ईसा की पहली सदी में पश्चिम से कुषाणों ने हमला किया। गांधार और पुरुषपुर में कुषाणों का राज्य हो गया। कनिष्क कुषाणों का पहला राजा था। अब जब पहली सदी प्रारंभ हुई, जब ईस्वी प्रारंभ हुई, तो उसी समय कुषाणों ने हमारे देश में हमला किया। प्राचीन काल से ही हमारे देश में विदेशी ताकतों ने हमला करता रहा है और आज भी कई ऐसे देश हैं जैसे चीन है, वो आज भी चाहता है कि हम हिंदुस्तान को अपने कब्जे में ले लें, लेकिन अब ऐसा मुमकिन नहीं है। तो उस समय कुषाण लोग हमला किए और गांधार, पुरुषपुर ये सब राज्य को अपने अंदर ले लिए, अपने कब्जे में ले लिए। कनिष्क कुषाणों का पहला राजा था। इस नाम का राजा जो था कनिष्क नाम का कुषाणों का पहला राजा था। ये कुषाण बौद्ध मत और बाद में वैष्णव मत को मानकर पूरे रूप में भारतीय बन गए। जो बौद्ध धर्म को, जैन धर्म को और हिंदू धर्म को अपना लेगा वो निश्चित रूप से भारतीय बन जाएगा। और वैसा ही उनके साथ हुआ। वे भी यहाँ पे राज करते करते वे स्वयं भारतीय बन गए। उन्हें अब पता ही नहीं चला कि वे कहाँ से आए, क्या हुए। अब जो है वो कम्प्लीटली वो भारतीय बन गए और भारतीय सभ्यता में ढल गए। ईसा की सातवीं सदी में हुनों ने पश्चिम से आक्रमण कर दिया। सम्राट हर्षवर्धन ने हुनों को हरा दिया। भारत की स्वाधीनता बच गई। समय समय पे विदेशी ताकत आक्रमण करते रहे हैं। तो सातवीं ईस्वी ईसा की सातवीं सदी मतलब उस समय कैलेंडर शुरू हो गया था। सातवीं सदी में हुनों ने आक्रमण कर दिया, लेकिन उस समय के सम्राट हर्षवर्धन एक वीर सम्राट थे, ताकतवर सम्राट थे, उन्होंने हुनों को हरा दिया और हमारे देश की स्वाधीनता बच गई, मतलब हमारा देश उस समय आज़ाद ही रहा। अवन, शक, कुषाण और हुन ये सभी विदेशी भारत के धर्म, संस्कृति, सभ्यता, भाषा और जीवन पद्धति को अपना कर बस गए। अब यहाँ पे इतने जातियों के लोग आए और यहाँ की धर्म संस्कृति से प्रभावित होकर यहीं पे रह गए और वे पूरी तरह भारतीय बन गए, पूरे समाज में घुल मिल गए, विदेशी स्वदेशी बन गए। विदेशी तो थे लेकिन वे हिंदुस्तानी बन गए। इनसे कोई संकट नहीं रह गया, वे स्वयं हिंदुस्तानी बन गए। अब हिंदुस्तान की भला सोचने लगे तो उनसे हमें अब कोई खतरा नहीं हो सकता।
लेकिन इतने ही पर भारत की समस्या रुकी नहीं। आठवीं सदी में, अब सातवीं सदी जैसे गुजरी, आठवीं सदी में मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध पर हमला किया। सिंध पर अरबी मुसलमानों का कब्जा हो गया। अब यहाँ पे जैसे ही उन लोगों को मौका मिलता था, जैसे ही उन्हें दिखाई पड़ता था कि कोई हिस्सा कमज़ोर पड़ रहा है, बस उन लोग आक्रमण कर दिया करते थे। तो आठवीं सदी में मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध पर कब्जा कर लिया। दसवीं सदी में मोहम्मद गजनवी ने हमला कर गुजरात में सोमनाथ का विध्वंस कर दिया। सोमनाथ वहाँ पे मंदिर हुआ करता था, तो उसको तोड़ दिया क्योंकि वह उसके धर्म के साथ मेल नहीं खाता था। बारहवीं सदी में मोहम्मद गोरी ने पृथ्वीराज चौहान को हराकर दिल्ली पर अधिकार कर लिया। समय समय पे इतने लोगों ने आक्रमण किया हिंदुस्तान पे, तो पृथ्वीराज चौहान को हराकर मोहम्मद गोरी ने आक्रमण कर लिया दिल्ली पे। दिल्ली पे अधिकार करने का मतलब है पूरे हिंदुस्तान पे अधिकार होना। ग्यारहवीं सदी में गंधार, मतलब अफगानिस्तान का नाम है, पर तुर्कों का अधिकार हो गया। तेरहवीं सदी में, तेरहवीं सदी के आरंभ में ही पुरुषपुर मतलब पेशावर से लेकर लखनौती बंगाल की राजधानी तक तुर्क मुसलमानों का राज हो गया। तेरहवीं सदी की बात तक यहाँ पे बतलाया गया है। उसके बाद अफगानिस्तान तो भारत की सीमा से निकलकर नया देश और नया राज्य बन गया। तो उस समय काफ़ी पहले ही जब वहाँ मुसलमानों ने अधिकार कर लिया था, तो फिर वहाँ गंधार जो है हिंदुस्तान के सीमा से बाहर चला गया और एक अलग देश बन गया। उसने नया मजहब भी अपना लिया, मजहब धर्म अपना लिया। तो वहाँ पे इस्लाम धर्म ही माना जाता है। भारत माँ से छिटक गया। शेष भारत पर तेरहवीं सदी से लेकर अठारहवीं सदी तक तुर्कों, पठानों, मुगलों का कठोर शासन रहा। तो यहाँ पे शॉर्ट में बतलाया गया है, इतना अभी डिटेल में विस्तार में नहीं बतलाया जा सकता है। तो भारत माँ से छिटक गया मतलब पाकिस्तान, अफगानिस्तान जो है हमेशा के लिए इससे अलग हो गया। तो बारहवीं सदी में ये अलग हुआ, बारहवीं सदी की तेरहवीं सदी, तेरहवीं सदी में अलग हुआ। तो तेरहवीं सदी से लेकर अठारहवीं सदी के अंतराल में तुर्कों, पठानों, मुगलों का कठोर शासन रहा। तो सबसे लंबा जो है शासनकाल मुगलों का रहा है, आठ सौ साल तक रहा है। लेकिन वे यहाँ से कुछ भी धन चुरा कर कहीं अपने देश इधर उधर कहीं ले नहीं जाया करते थे। बहुत से लोगों ने भय या लोभ से अपना धर्म छोड़ दिया। तो मुगलों का एक अत्याचार ये था कि वे अपने धर्म को, इस्लाम धर्म को मानने के लिए बहुत सारे लोगों पर अत्याचार किया करते थे और ज़बरदस्ती उनको अपने धर्म से, हिंदू धर्म से हटाकर इस्लाम धर्म को मानने के लिए जो है जोर दिया करते थे। और ऐसा हुआ, बहुत सारे हिंदू लोग जो थे अपने धर्म को छोड़कर जीवन बचाने के लिए मुस्लिम धर्म को अपना लिए, परंतु यह भारत टूट नहीं सका। लेकिन कंप्लीटली भारत को जो उन्होंने बदलने की सोच जो रखी थी वो चीज़ नहीं हो पाया, क्योंकि आज भी और कल भी मैं यही समझता हूँ कि कभी भी गलत जो इच्छा होती है वो यहाँ पे तो कम से कम भारत में पूरा नहीं हो सकता। भारत का रूप बना रहा, आज भी भारत वही है। हालांकि समय समय पे यहाँ पे आक्रमण होता रहा है और आने वाले समय में भी यही चीज़ होगा, या कल भी आक्रमण होगा।
सत्रहवीं सदी के मध्य से अंग्रेजों का प्रभाव आरंभ हुआ। अब यहाँ पे सत्रहवीं सदी के मध्य से मतलब सत्रहवीं सदी आधा गुजर चुकी थी। उसके बाद से अंग्रेज लोग यहाँ पे आए व्यापार करने के लिए। व्यापार के नाम से धीरे धीरे यहाँ के हाव भाव को देखा, यहाँ जो राजाओं में फूट देखा, तो उन लोगों ने उन लोगों को लगा कि नहीं, यहाँ पे अपना साम्राज्य बसाया जा सकता है। और फिर धीरे धीरे उन लोगों ने वही किया। मुख्य रूप से अठारहवीं सदी के मध्य से लेकर चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस तक अंग्रेजों का राज रहा। वैसे तो दो सौ साल तक माना जाता है कि अंग्रेजों का राज रहा, लेकिन उसमें से डेढ़ सौ साल कंप्लीटली उन लोग का राज था। पूरी तरह वो अपने गिरफ्त में भारत को ले चुके थे। मुस्लिम लीग ने अंग्रेजों की सहायता से भारत को बांटकर स्वतंत्र करने का हिंसक आंदोलन आरंभ किया। उनके हिंसक उपद्रव के दबाव में हमारे नेताओं ने भारतवर्ष का बंटवारा मान लिया। हिंसक आंदोलन मतलब मार काट का आंदोलन, लोगों को कई सारे, अब मुस्लिम लीग जो थे तो इस तरह का जो अपना देश वो अलग मांगने लगे, ऐसा ना होने पर वे खून खराबा करने लगे। तो अंततः हमारे देश में जो बड़े बड़े लीडर थे उन लोगों ने इस बात को मान लिया कि चलो देश में शांति होनी चाहिए, इसीलिए देश का बंटवारा कर दिया जाए। तो पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत बंटकर स्वतंत्र हुआ। स्वतंत्र तो हुआ लेकिन दो टुकड़ों में बंट गया, हिंदुस्तान और पाकिस्तान। आधा पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान सीमा प्रांत और आधा बंगाल मुस्लिम बहुल होने के कारण पाकिस्तान में चले गए। वहाँ पे अत्यधिक मुस्लिम लोगों की संख्या थी, इसीलिए पाकिस्तान में इतने सारे राइज जगह जो है पाकिस्तान में चला गया। शेष भारत कहला रहा। अब अब जो बच गया है वो भारत है। आज हम खंडित भारत की वंदना वंदे मातरम के घोष से करते हैं। हमें जो टूटा हुआ भारत जो मिला है, हम उसी को आज वंदे मातरम के घोष से उसका मान सम्मान बढ़ा रहे हैं और वही हमारे लिए उचित भी है। तो यहाँ पे यह चैप्टर समाप्त हो जाता है। आइए देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है। यह है नंबर वन में पढ़ें और समझे, जो कि हिंदी शब्दार्थ दिया हुआ है। आप इसको पढ़कर जरूर याद कर लें एक बार कम से कम। और क्वेश्चन नंबर टू में इनके विलोम शब्द लिखें, अर्थात उल्टा शब्द लिखने के लिए कहा गया है। और तीन नंबर में खाली स्थानों को भरें। तो यहाँ पे कुछ वर्ड लिखा हुआ है जो कि बीच बीच में से लेटर गायब है, तो उसको भरकर कंप्लीटली एक मीनिंगफुल शब्द बनाना है। और फोर नंबर में इनकी वर्तनी शुद्ध करें, अर्थात इसमें इसका मात्रा जो है कुछ गलत दिया हुआ है, कुछ सही नहीं लिखा हुआ है, तो उसको सही करना है। और क्वेश्चन नंबर फाइव सोचें और बताएं, ये इस चैप्टर का मुख्य क्वेश्चन है। तो आइए मैं आप लोगों को इसका आंसर बना के दिखाता हूँ। यह है चैप्टर सिक्स का क्वेश्चन आंसर। इनके विलोम शब्द लिखें, तो यहाँ पे इसका उल्टा शब्द लिख दिया गया है, जैसे कि जय, पराजय, विदेशी, स्वदेशी। और क्वेश्चन नंबर थ्री, खाली स्थानों को भरें। तो यहाँ पे जो लेटर छूटा हुआ है वो एक काले अक्षरों में लिखा हुआ है, तो आप इसको देखकर यहाँ पे अपने बुक में भर सकते हैं। और क्वेश्चन नंबर फोर में इनकी वर्तनी शुद्ध करें, इसमें कुछ मात्रा जो है गलत लगा हुआ है तो इसको सही करना है। तो यहाँ पे जो ब्लैक लेटर में लिखा हुआ है ये सही कर दिया गया है, ये इसका आंसर है। क्वेश्चन नंबर फाइव, सोचें और बताएं, सप्त सिंधु किन प्रदेशों से बना है? सप्त सिंधु हरियाणा और पंजाब से बना है। सबसे पहले कौन ऋषि दक्षिण गए? सबसे पहले अगस्त्य ऋषि दक्षिण गए। भारतवर्ष को आसेतु हिमाचल क्यों कहा जाता है? प्रकृति ने हिमालय से लेकर सेतुबंध रामेश्वरम तक के विशाल क्षेत्र को सजाकर एक देश की रचना कर दी है, इसलिए भारतवर्ष को आसेतु हिमाचल कहा जाता है। विक्रमादित्य ने किन्हें हराया था? नए संवत को कब चलाया था? विक्रमादित्य ने शकों को हराया था। ईसा पूर्व सत्तावन ईस्वी को विक्रम संवत चलाया था। कुषाणों का राज कहाँ था? वे कहाँ चले गए? कुषाणों का राज गांधार और पुरुषपुर में था। वे भारतवर्ष में ही रह गए, भारतीय बन गए। कौन कौन सी विदेशी जातियां भारतीय बन गई? यवन, शक, कुषाण और हुन विदेशी जातियां भारतीय बन गई। भारत का बंटवारा कब और क्यों हुआ? भारत का बंटवारा 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को हुआ। मुस्लिम लीग के हिंसक उपद्रव के कारण भारत का बंटवारा हुआ। वंदे मातरम का क्या अर्थ है? वंदे मातरम का अर्थ है भारत माता को नमन है। तो यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो जाता है। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से थोड़ा भी मदद मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।